शेक मसूधी महासभा ने उतरप्रदेश की अर्ने पिछड़ा वर्गी की सूची में शामिल जाती डफफाली को उपजाती शेक मसूधी भी अंकित के जाने की मांग उठाए बोदिवार को शेक मसूधी महासभा के बदादिकारे राश्चिय अर्दियक्षे अलताफ हुसाइन मसूधी के नेतरत्व में कलेक्ट्रेट पर इघटा हुए और अपनी मांगों के समर्थन में नारे भी बुलंद किये इस मौके पर जिलादिकारी की गयर मौझूदगी में उनके प्रतिनिदी के रूप में उपस्ते दिप्टी कलेक्टर को एक ग्यापन पेश किया गया जिसमें कहा गया कि पूरे उत्रप्रदेश में डफफाली शेक मसूदी उपजाती की आबादी लगभग सत्ता से 80 लाग है जो कि गजट की क्रम में उत्रप्रदेश में 22 नंबर पर अन्य पिछड़ा वर्ग की सूची में अंकित है कहा गया कि उनकी जाती के लोग शेक मसूदी लिखना प्रसंद करते हैं और डफफाली लिखना अपमान समझते हैं मुकवंतरी को प्रेश्टे ग्यापन में कहा गया कि 30 वर्षों से सरकारी गजट में जाती डफफाली को उपजाती के रूप में शेक मसूदी शामिल के जाने की मांग उठा रहे हैं, लेकिन किसी भी सरकार ने इस पर गंभीरता पूर्वक विचार नहीं किया, क्योंकि शेक मसूदी लिखने पर पिछडी जाती का प्रमाण पत्र जारी नहीं किया जाता, दफाली लिखने पर ही प्रमाण पत्र मिलता है, लेहाद अफ़ाली जादी के साथ उप जाती शेख मसूदी अंकित कराया जाए तो समाज को मान सम्माज मिल पाएगा। अन्यता अफ़ाली लिखने पर समाज के लोग घ्रणित महसूस कर रहे हैं। प्रदाशन और ग्यापन के विशे में जनकारी देते हुए राष्टी अध्यक्षे अल्ताफ हुसेन मसूदी ने पत्रकारों को बताया। अगर हमारी मान पूरी नहीं होती है। प्रदान मंतरी जी को भी बेजी है। प्रदाशन में मास्टर रज्जन मसूदी आसिव अल्ताइब को भी बेजी है। अली उर्फ गुडू, शाहिर मसूदी, नई मसूदी, उस्मान मसूदी, महताब मसूदी, बिललाल मसूदी, रफी मसूदी, शफीक मसूदी एवं सगीर मसूदी आदी बड़ी संक्या में लोग मौजूद थे। झाल